हेलो टू एवरीवन, जय हिंद। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं defence adda247 के इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। मेरा नाम है अतुल धीमान एंड चलिए शुरू करते हैं आज से अपनी जो करंट अफेयर के सेशंस है उसके अंदर हम लोग का जो पैटर्न है जिसके अंदर हम लोग सबसे पहले question of the last day लेते हैं और उसके बाद हम लोग कुछ एमसीक्यूज करते हैं जिससे आपका वो जो एग्ज़ाम रेडी होता है ना कि वहाँ पे तो आपने क्वेश्चंस ही देने हैं जो ऑब्जेक्टिव टाइप है वो आप करेंगे अटेम्प्ट। उसके बाद हम लोग जो है हेडलाइन ऑफ the day देखेंगे, राइट। सो मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। जल्दी से जल्दी सेशन को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और एक बार जल्दी से जल्दी जय हिंद जरूर लिखिएगा, राइट। सो, uh, शुरू करते हैं क्लास को, राइट। uh, देखिए ये था आपका पहला सवाल। तो पहला सवाल क्या है बच्चों, जल्दी मुझे बताइएगा कि कौन सी कंपनी है, किस कंपनी ने भारत में जल प्रबंधन में सुधार के लिए यूके स्थित एक एनजीओ के साथ भागीदारी की है, है ना। तो कौन सी कंपनी है, which company partnered with the UK based NGO to improve the water management in India, है ना। तो इसका आंसर आप क्या देंगे, इसका answer what should be the correct answer, फटाफट बताइएगा, है ना। कि वाटर मैनेजमेंट की कैटेगरी के अंदर भारत में जो आ, जो आ, आपने जल प्रबंधन का सुधार करना है उसमें एक कंपनी तो है जो यूके बेस्ड है, एक एनजीओ है, एक तो ये हो गया, एक यूके बेस्ड एनजीओ है, प्लस एक कंपनी है जिस कंपनी ने दोनों ने मिलके जो है आपका वाटर मैनेजमेंट करना है। जल्दी शाबाश। यहाँ पे बच्चा मेरे को रिलायंस भी कह रहा है, ठीक है, हच भी कह रहा है, लेकिन यार हच तो एक पुरानी सी कंपनी है, है ना, तो मुझे नहीं लगता हच एक सही आपका लॉजिक बन सकता है या गेस बन सकता है। जल्दी बताइएगा, <clears throat> अमेजॉन, एप्पल, हच या रिलायंस, फटाफट बताइएगा। Very good, very good. So मुझे आपसे एटलीस्ट सबके सब जुड़ जाओ और फटाफट आंसर दो, सबके सब स्टूडेंट्स ने आंसर देना है, है ना। तो यहाँ पे ज़्यादातर बच्चा क्या कह रहा है, यहाँ पे ज़्यादातर बच्चा क्या कह रहा है, सेब, है ना। ये मैंने लास्ट क्लास में आपको बोला था ना, पढ़ाया था, और इस तरीके से हमने थोड़ा सा मजाक मस्ती भी किया था कि गूगल ट्रांसलेटर ने एग्जैक्टली वैसा ही ट्रांसलेट कर दिया जो रियल सेंस में है, है ना। But these are the companies. तो इसका आंसर क्या है बच्चों, एप्पल, ठीक है। इसका आंसर क्या है, एप्पल, ठीक है। आंसर क्या है इसका, एप्पल। सो एप्पल ने क्या किया है, एक यूके बेस्ड एनजीओ के साथ कोलैबोरेशन किया है, दोस्ती की है या एग्रीमेंट किया है कि चलिए आगे हम लोग जो है वाटर मैनेजमेंट की तरफ उस भारत के वाटर मैनेजमेंट को इम्प्रूव करेंगे। समझ आ गया। तो याद रखिएगा थोड़ा सा ज़्यादा लंबा चौड़ा तो याद कराते भी नहीं है हम लोग, लेकिन आपको एक चीज़ याद रखनी है कि ये जो वाटर मैनेजमेंट इंडिया में सुधार लाया जाएगा, ये एक तो कंपनी एप्पल की हो गई है ना, और दूसरी तरफ जो यूके बेस्ड एनजीओ है उस एनजीओ का आप नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो यूके बेस्ड जो एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, that is Frank Walter water, ठीक है। तो फ्रैंक वाटर ने ये, अ, जो यूके बेस्ड एनजीओ के जो, अ, जो, अ, अ, मतलब हेड है, उन्होंने ये कहा है कि ये जो, अ, सारा का सारा डेवलपमेंट होगा, डेवलपमेंट होगा data and analytics, uh, driven, uh, development होगा। इसका मतलब यही है कि जो भी हम लोग काम वाम करेंगे तो वो काम इस तरीके से होगा कि क्या कहते हैं, अ, जो वाटर मैनेजमेंट का पूरा का पूरा इकोसिस्टम भारत के अंदर है वो बहुत बेहतरीन हो पाए, राइट। तो ये आपने याद रखना है, क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो आपने याद रखना है। आगे चलते हैं, आगे क्या है ये देखिए, आगे है national health authority scan and share service. कौन सा, अ, क्या है? National health authority scan and share service was launched as part of which scheme, ठीक है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण की scan, scan and share service किस योजना के तहत शुरू की गई है, बताइएगा जरूर। स्वच्छ भारत मिशन के तहत, आयुष्मान भारत के मिशन के तहत, या मिशन इंद्रधनुष, या जननी सुरक्षा योजना। शाबाश, फटाफट बताइएगा, जल्दी बताइएगा। आज I don't know why students are very less, वैसे इतने स्टूडेंट्स होते नहीं है, शायद उनको नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा है। जल्दी जल्दी जल्दी। अच्छा, आ, तो आपका आंसर क्या आ रहा है सर? ये आयुष भारत मिशन होना चाहिए, ठीक है। श्रेय का आंसर ये है। सत्यम कहते हैं भैया मेरे को स्किप करना है, ठीक है, ओके। आ, पीहू कह रही हैं अगर मैं कोई बैच परचेज करूं तो एडमिशन फ़ी के बाद कोई मंथली चार्जेस लगेंगे? बिल्कुल भी नहीं लगेंगे। अगर आपने वो बैच परचेज कर लिया है तो there will be no monthly charges, कोई ऐसा कुछ नहीं होगा। तो वो बैच आप ले सकते हैं और लेने के बाद there will be no monthly charges, simple as simple as that. अब देखिए, अगर हम लोग थोड़ा सा सवाल को पढ़े, थोड़ा सा सवाल को पढ़े तो national health authority scan and share service, national health authority scan and share service जो है इसको लॉन्च किया गया है as a part of, as a part of बच्चों, as a part of, as a part of Ayushman Bharat digital mission, Ayushman Bharat digital mission, Ayushman Bharat digital mission. समझ गए आप लोग? मुझे पता है ये ज्यादातर बच्चों के लिए अननोन सवाल होगा, तो आपने क्या करना है, national health authority scan and share service जो है उसको लिख लीजिए और आगे लिखिए it is a part of Ayushman Bharat digital mission. ठीक है, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन। ठीक है, इतना ही हमने पढ़ना है। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट। चलिए नेक्स्ट सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, किस देश ने, किस देश ने national green fiscal incentive policy framework launch किया है? कौन सा देश है जिसने national green fiscal incentive policy framework जो है उसको लॉन्च किया है? कौन सा देश है? शाबाश, जल्दी बताइएगा। ओके, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, शाबाश शाबाश। हाँ जी, हाँ जी, फटाफट बताइएगा क्या है इसका आंसर, क्या है इसका आंसर? कौन सा देश है जिसने national green fiscal incentives policy जो है फ्रेमवर्क उसको जो है लॉन्च किया है? जल्दी बताइएगा। इसका क्या आपको लगता है यूएसए आंसर होना चाहिए, केनिया होना चाहिए, यूएई होना चाहिए, ऑस्ट्रेलिया? अब देखिए नेशनल ग्रीन इंसेंटिव पॉलिसी का मतलब क्या होगा, अगर इधर से निकाला जाए तो क्या इसका मतलब होना चाहिए? देखिए ग्रीन फिस्कल इंसेंटिव पॉलिसी का मतलब ग्रीन, ग्रीन का मतलब क्या है, आपके जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जितना भी आपका नेचुरल रिसोर्सेज है, उन नेचुरल रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको सेव करने के लिए क्या होगा, कुछ स्पेसिफिक बजट जो है एलोकेट किया जाएगा, कुछ इंसेंटिव दिए जाएँगे। ठीक है, कुछ इंसेंटिव दिए जाएँगे ताकि उन इंसेंटिव के दम पे, उन इंसेंटिव से क्या किया जाए, उन इंसेंटिव से बहुत बेहतरीन तरीके से उनकी प्रोटेक्शन, उनको सेव किया जा सके। समझ आ गया आप सबको? ठीक है, तो आपने याद रखना है national green fiscal incentive policy ना ही यूएसए ने लॉन्च की है, मैं भी हैरान था, ना ही ऑस्ट्रेलिया ने की है, ना ही यूएई ने, it is launch by Kenya, है ना। कुछ नया सवाल है, एकदम से मसाले वाला सवाल है, है ना, केनिया ने लॉन्च किया है। ठीक है, तो नेशनल ग्रीन इंसेंटिव जो है, तो केनिया के हिसाब से national green fiscal incentive policy जो है वो गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि हम लोग आगे जाके जो भी है, जो भी ग्रीन रिसोर्सेज हैं या जो भी नेचुरल क्लाइमेटिक चेंजेस जिसकी वजह से बहुत जल्दी हो रहा है, पॉल्यूशन की वजह से, ट्रैफिक कंजेशन की वजह से, वो सारी कम चीज़ें करके ताकि ग्रीन री ज़्यादा लेकर आए, पर्यावरण में ज़्यादा सुधार लेकर आ सके, इस तरीके से सारी चीज़ें हैं। अब देखिए नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा, कौन सी सिटी है, which city is the host of, which city is the host of, जल्दी बताइएगा, इंटरनेशनल बायो रिसोर्स कॉन्क्लेव and ethno pharmacology congress 2023? कौन सा शहर है जो अंतर्राष्ट्रीय जैव संसाधन कॉन्क्लेव, अंतर्राष्ट्रीय जैव संसाधन कॉन्क्लेव एंड एथनो फार्माकोलॉजी कांग्रेस का मेजबानी कर रहा है? जल्दी बताइएगा। यहां पे मुझे सबसे पहले आंसर किसका मिल गया है? आ, किसका मिला है? महेश का मिला है। वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड। ओके, सो हर्ष ने कहा यूएसए था, Satyam USA, Kenya, Imphal, Kolkata. I understood, वो पिछले uh, सवाल का जवाब था, राइट। <coughs> तो कौन सी सिटी है जो क्या कर रही है? अंतर्राष्ट्रीय जैव संसाधन conclave and ethno pharmacology congress 2023 की मेजबानी कर रही है। ठीक है, तो आपने इतना बड़ा याद नहीं करना दोस्त, है ना, कि मैं अगर आपकी जगह होता तो मैं क्या याद रखता कि यार एक ना एक, एक जगह है जहां पे international bio, bio resource conference, conclave हो रही है, बायो रिसोर्स, बायो रिसोर्स, ये मैं याद रख लेता, बायो रिसोर्स कॉन्क्लेव हो रही है, मैं ये याद रखता, मैं ये याद रखता कि बायो रिसोर्स कॉन्फ्लेक्स, कॉन्क्लेव कहां पे हो रही है? ये हो रही है आपका इम्फाल के अंदर। कहां पे हो रही है बच्चों? इम्फाल के अंदर हो रही है। याद रखेंगे आप सबके सब, बिल्कुल ठीक है। तो बायो रिसोर्स इम्फाल के अंदर कॉन्क्लेव हो रही है। समझ आ गया आप सबको? Very good, very very good. अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, आ, ये इंपॉर्टेंट है कि भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत, है ना, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी इकोनॉमीज, क्या है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी इकोनॉमीज, भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत डब्ल्यू ट्वेंटी जो इंस्पेक्शन मीटिंग है कि मेजबानी कौन सा शहर कर रहा है, ठीक है। तो which city is the host of W twenty inception meeting under the India's G twenty presidency? शाबाश, जल्दी बताइएगा। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। हाँ जी, कौन कर रहा है? आ, मेरे सामने अब पहले ही बच्चों ने आंसर दे दिया है, बहुत अच्छी बात है। You have to be very quick, है ना, क्विक होना चाहिए। अब देखिए करंट अफेयर है, मैं डेली करंट अफेयर ला रहा हूं, आपको पचास पचपन मिनट डेली पढ़ाता हूं, है ना। तो पचास पचपन मिनट में मैं वो भी चीजें कवर कर ले रहा हूं जो पिछली हमने कवर करी होंगी, है ना। तो ऐसा नहीं है हर दिन कुछ नया नया ही पढ़ना है। कई बार क्या है, हम फिफ्टी परसेंट नया पढ़ेंगे, फिफ्टी परसेंट रिपीट होगा। तो आपका डेली करंट अफेयर में इस तरीके से होगा कि पिछला भी रिवीजन हो रहा है और अगला भी अपना काम चल रहा है, है कि नहीं। सो यहाँ पे बच्चा क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है it should be sir Aurangabad. Absolutely correct, Aurangabad Maharashtra के अंदर है। यहाँ पे डब्ल्यू ट्वेंटी की इंसेप्शन मीटिंग जो है वो कंडक्ट की गई है। इंसेप्शन मीटिंग जो है डब्ल्यू ट्वेंटी की वो कंडक्ट की गई है। Aurangabad hosted the W twenty inception meeting.
ठीक है, अब नेक्स्ट मुझे ये बताइएगा, हाल ही में किस राजमार्ग पर विश्व का प्रथम बांस क्रैश बैरियर लगाया गया है? ठीक है, क्या आंसर सवाल है, recently world's first bamboo crash barrier has been installed on which highway? आप जल्दी इसका आंसर दीजिएगा क्योंकि मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं कि फटाफट जो है आप आंसर देंगे, जिससे, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि आप जो है एकदम सही तरीके से जो पढ़-, पढ़ाया जा रहा है वो पढ़ रहे हैं, है कि नहीं। चलिए, तो यहाँ पे मुझे आंसर बढ़िया तरीके से मिल रहे हैं। Shrey is the first one to answer this question, है ना। Okay okay, nice, Pihu, Satyam, very good very good very good. Yes बच्चों, तो बांस का इस्तेमाल करके वो जो, आ, जो सड़कों के साइड में वो जो लोहे या एल्युमिनियम का लगाया होता था ना बड़े-बड़े फट्टों के साथ, वो नहीं होगा। अब बांस का इस्तेमाल किया जाएगा रेलिंग लगाने के लिए, है ना, उसकी बाउंड्री लगाने के लिए। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है, महाराष्ट्र के अंदर ये, आ, मतलब एक तरीके से वो किया गया है, क्या किया गया है, एक्सपेरिमेंट किया गया है। चलिए अब नेक्स्ट मुझे ये बताइएगा कि इंडिया ने कितना ग्रांट दिया है। इंडिया ने दो बिलियन रुपीस का जो ग्रांट दिया है वो कंट्री कौन सी है, ग्यालसंग इंफ्रा प्रोजेक्ट। कौन सी है, ग्यालसंग इंफ्रा प्रोजेक्ट। तो ये ग्यालसंग इंफ्रा प्रोजेक्ट जो है ये किसकी है, ये भूटान की है, रशिया की है, डेनमार्क की है, फ्रांस की है। जल्दी बताइएगा, है ना। शाबाश शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत शानदार। कल मेरा एग्जाम है सीआरपीएफ का, आकांक्षा वेरी गुड, आ, मतलब it should be like, uh, all the very best of luck, very best of luck. ठीक है, पीडीएफ के लिए बच्चों मैं क्या करूंगा, आपका एक टेलीग्राम ग्रुप बना रहा हूँ, ठीक है, बना चुका हूँ, बस मैं आपको एक सर्च कर लेना अतुल धीमान सर, वो ऑटोमेटिकली आपको पीडीएफ मिलना शुरू हो जाएंगे। वैसे मैंने पहले नहीं बनाया था तो आपको पीडीएफ जो है नए सिरे से ही मिलेंगी। ठीक है, पीडीएफ डाउनलोड करके आराम से इन चीज़ों को पढ़ो, है ना। चलिए, आ, तो इसका आंसर क्या है बच्चों, इसका आंसर आप सबने क्या बोला, इसका आंसर आप सबने क्या बोला, it should be sir Bhutan, absolutely correct, Bhutan is the correct answer. ठीक है, भूटान बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ओके, नाउ आज का जो हेडलाइन है वो बहुत ज़्यादा हेडलाइन है क्योंकि MCQ ज़्यादा नहीं थे, हेडलाइन ज़्यादा थी, तो हेडलाइन हम लोग ज़्यादा करेंगे। ठीक है, तो चलिए अब पहली चीज़ क्या है कि इंडो अमेरिकन वुमेन है, मतलब इंडो अमेरिकन का मतलब समझते हैं आप क्या है कि, अ, वो महिला के जो माता-पिता होंगे वो किसी टाइम पे भारत के स-, अ, वो होंगे, सिटीजन्स होंगे, उनके माता-पिता आ गए इंडिया में, अ, यूएस में, ठीक है, तो अब उनके द्वारा जो बच्चे होंगे वो इंडो अमेरिकन उनको कहा जाएगा। ठीक है, तो इंडो अमेरिकन जो वुमेन है, ठीक है, वुमेन है, ठीक है, इंडो अमेरिकन वुमेन है वो जज जो है जिसका नाम क्या है, तेजल मेहता। क्या नाम है बच्चों? तेजल मेहता। मैं आप सबसे एक चीज बोलूंगा कि एक बार फटाफट तेजल मेहता का नाम अपने कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ठीक है, जल्दी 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 तेजल मेहता का नाम आप अपने कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ठीक है। लिख दिया, फटाफट लिखिएगा, जल्दी लिखिएगा तेजल मेहता। अब ऐसे लर्न कर सकते हैं, तेजल मेहता जो थी बड़ी तेज थी, इसीलिए वो क्या बन गई, यूएस में पहली जज, विमेन जज। पर पहली विमेन जज तो यूएस में पहले भी होगी, लेकिन इंडो अमेरिकन पहली जज जो है विमेन, वो तेजल मेहता बनी है, ठीक है, वो तेजल मेहता बनी है। तो ये बनी है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पहली इंडो अमेरिकन जज यूनाइटेड स्टेट्स की, ठीक है। तो आप इस चीज को याद रखिएगा, Tejal Mehta Indo American women जज बनी है तेजल मेहता। क्लियर हो चुका है, वेरी गुड। आगे चलते हैं, दूसरा हमारा हेडलाइन है international women's day 2023। International women's day 2023 के बारे में हम लोग पूरा ज्ञान ले लेंगे, थीम क्या थी, क्यों मनाया जाता है, पूरा अच्छे से पढ़ेंगे ताकि इसमें से एक सवाल आपका पक्का हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, यूनियन मिनिस्टर है अश्विनी वैष्णव एंड चार और सिक्किम के मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट का गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक जो अलग से कवर निकाला है सिक्किम के लिए, है ना। तो एक चीज मैं आपको बताता हूं, देखिए पहला सवाल आपको यह पूछा जाएगा, बताइएगा जरूर कि गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक जो कवर है, गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक जो कवर है, कवर होता है ना जैसे किताब का कवर होता है, कोई बुक का कवर होता है, तो वैसा ही कवर जो है वो गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक का कवर निकाला गया है सिक्किम स्टेट के लिए। क्यों निकाला गया होगा वो मैं आपको आगे बता दूंगा, है ना। क्यों निकाला गया होगा, क्योंकि भैया सिक्किम जो है वो विश्व में उसने ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर कमाल का काम किया है। मैं आपको बताऊंगा इसके क्या-क्या इसने काम किए हैं, बहुत बढ़िया काम किए हैं, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। इसमें हम लोग और चर्चा करेंगे, ये तो बस हम लोग एक-एक लाइन में समझ रहे हैं चीजें। उसके बाद युवा उत्सव जो है इंडिया एट द रेट दो हजार सैंतालीस, दो हजार सैंतालीस युवा उत्सव इंडिया एट द रेट दो हजार सैंतालीस ये लॉन्च किया गया हमारे अनुराग सिंह ठाकुर के द्वारा, ठीक है। तो ये एक प्रोग्राम है जिसको लॉन्च किया गया है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। यूनाइटेड नेशन जो है उसने पहला, उसने पहला क्या, यूनाइटेड नेशन जो है उसने पहला हाई सी ट्रिटी जो है वो साइन की है, हाई सी ट्रिटी। अब सिर्फ बच्चों आपने क्या करना है, जैसे आकांक्षा ने यहां पे लिख दिया go green go go organic cover for Sikkim, आपने क्या करना है, हाई सी ट्रिटी लिखना है अपने कमेंट सेक्शन में या अपनी नोटबुक में। पहला पॉइंट हाई सी ट्रिटी लिखना है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, सारा चीज जो है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। कि यहां पे जैसे आपने देखा होगा, मोटे तौर पे बता देता हूं अभी फटाफट। देखिए आपने देखा होगा समुंदर जो है <clears throat> उसमें हम लोग अपना कूड़ा करकट जो मर्जी मन करता है वो हम लोग बहा देते हैं, आप देखिएगा इंडियन ओशन जो है वो धीरे धीरे इतना ज्यादा कचड़े का आ, मैदान बन चुका है, सागर बन चुका है जिसका कोई हिसाब नहीं है, है ना। तो <clears throat> पॉइंट इज कि जो कंट्रीज हैं वो क्या करती हैं, वो अपने आ, अपना जो कोस्टल एरिया होता है, तटीय क्षेत्र होता है, उसके बाहर, उसके बियॉन्ड जाके जो है वो अपना कूड़ा जो है बहा देती है और दूसरे भी देश वहां पे बहा देते हैं। तो वो जो एरिया है जहां पे समुंदर पे जिसका किसी का भी कंट्रोल नहीं है, है ना, तो उस एरिया पे कूड़े का पहाड़, कूड़ा बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। उसमें किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, आप बताइए किसकी होनी चाहिए? तो वही रिस्पॉन्सिबिलिटी को तय करने के लिए, पक्का करने के लिए यूनाइटेड नेशन ने हाई सी ट्रिटी साइन की है। आप समझे? नहीं समझे कोई बात नहीं, मैं आपको आगे भी बता दूंगा, लेकिन लगभग समझ गए होंगे, है ना। अब देखिए ट्वेंटी एट्थ ऑफिसर नेक्स्ट जो है आ, आ, आपका जो हेडलाइन है that is CGA, controller general of audit, ठीक है, कंट्रोलर जनरल ऑफ ऑडिट जो है उनको अपॉइंट किया गया है, नए controller general of audit appoint हुए हैं। उसके बाद वर्ल्ड बैंक ने जो है वो कमिट किया है, वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक जो है उसने कमिट किया है कि जनाब, जनाब किसको बोला, इंडिया को बोला, इंडिया हम आपको आपके पब्लिक हेल्थ केयर के लिए, पब्लिक हेल्थ केयर के लिए एक बिलियन डॉलर की मदद करेंगे। क्या करेंगे? एक बिलियन डॉलर की मदद करेंगे, ठीक है, पब्लिक हेल्थ केयर के लिए एक बिलियन डॉलर की मदद करेंगे। समझ आ गया? ओके, नेक्स्ट आपके पास न्यूज है दैट इज कि all India women folk art conference कहां पे हुई है? All India women folk art conference कहां पे हुई है बच्चों? ये आगे जाके एट्थ मार्च 2023 में हम लोग ये कंडक्ट की गई है, ये हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने सेवेंथ इंटरनेशनल धर्मा धमा जो है कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया है, उसको इनॉग्रेट किया है। उसके बाद हमने पढ़ा था Indo France joint military exercise है, उसके बारे में और थोड़ा गहन अध्ययन करेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है रिलायंस जियो से रिलेटेड है। रिलायंस जियो जो है वो आ, आ, जो टेलीकॉम ब्रांड्स हैं उसके अंदर और अच्छा उसने परफॉर्मेंस दी है। उसके बाद हर पेमेंट डिजिटल का कैंपेन शुरू किया गया है। और उसके बाद जो है fin empower launch by BSE and UN women India, ठीक है। तो ये सारी हेडलाइंस जो है बच्चों, हम लोग सारे के सारे हेडलाइंस को अभी पढ़ने वाले हैं, तो आप पूरा ध्यान दीजिएगा। कोई डाउट है, कोई सवाल है तो डेफिनेटली आप पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए ओके, चलिए चलिए चलिए, वेरी गुड वेरी गुड, शानदार शानदार। अच्छा मुझे ये बताइए, आप सबने होली वोली मनाई कि ऐसे पढ़ते वढ़ते रहे, है ना? सर अगर मैंने अभी CDS OTA का परचेज किया तो मुझे पहले वाले भी लेक्चर मिलेंगे या नहीं? देखिए आप अगर पुराना बैच देखेंगे, पुराना बैच ज्वाइन करेंगे तो आपको मिल जाएंगे। अगर आप नया लाइव रिसेंट जो लाइव बैच शुरू हो रहा है उसको ज्वाइन करेंगे तो पुराने नहीं मिलेंगे, सारे के सारे लेटेस्ट मिलेंगे जो लाइव होंगे, ठीक है।
चलिए वेरी गुड, अगर आपने होली मनाई है तो बहुत शानदार चीज़ है। चलिए, तो वही है कि अभी टू एक्स वैलिडिटी है, seventy seven percent, seventy eight percent का डिस्काउंट है, ये सारी चीज़ें हैं जो आपके पास है, ठीक है। ये सारे कोर्सेज हैं, ये CAPF का कोर्स है, CDS का कोर्स है, ब्रह्मास्त्र NDA है, बहुत सारे कोर्सेज हैं। इसका जो आपके सामने ये है दैट इज डिफेंस महापैक, फटाफट बता देता हूँ इसमें क्या है। इसमें आपको सारे कोर्सेज लाइव मिल जाएंगे और वो भी मिल जाएंगे जो आगे आने वाले कोर्सेज होंगे, ठीक है। तो ये डिफेंस महापैक है, डबल वैलिडिटी के साथ है। अगर मेरा कोड लगाएंगे वाई फाइव एट एट, क्या लगाएंगे वाई फाइव एट एट, तो आपको 78% का डिस्काउंट मिलके ये लगभग आपको कितने का पड़ेगा, तीन का हज़ार का पड़ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका वन स्टॉप सोल्यूशन है, एक साल की वैलिडिटी प्लस एक साल और फ्री मिल जाएगा, दो साल की वैलिडिटी आपको मिल जाएगी। ये टेस्ट सीरीज है, टेस्ट सीरीज में अगर कोई भी टेस्ट सीरीज लेनी है वाई फाइव एट एट एस लगा लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। चलिए अब मुद्दे के ऊपर चलते हैं। मुद्दा क्या है हमारा, ये देखिएगा। इनका नाम क्या है, देखिए तेजल, तेजल। तो हमने क्या लर्न किया था, हमने लर्न क्या किया था कि तेजल जी हैं बहुत ही आ, क्या है तेजल, ठीक है, तेजल मेहता है ना। तो तेजल मेहता जी जो है बहुत तेज हैं, क्योंकि ये बन चुकी हैं, ये बन चुकी हैं पहली जस्टिस, मतलब पहली जज जो है वो बन चुकी हैं, पहली जस्टिस या पहली जज बन चुकी हैं जो कि विमेन इंडो अमेरिकन है। क्या है, विमेन इंडो अमेरिकन है। आप समझे, समझे कि नहीं समझे, ठीक है। तो विमेन इंडो अमेरिकन है, राइट। चलिए ओके, ठीक है। तो इनके बारे में क्या इंपॉर्टेंट है, ज्यादा हम लोग इंपॉर्टेंट, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, बस ये याद रखिएगा कि ये एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की जज बनी है यूएस के अंदर, तेजल मेहता। ये पहली विमेन है जो इंडो अमेरिकन विमेन है जो विमेन जज बनी है। समझ आ गया आपको, समझ आ गया, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश। अभी सर एक सत्ताईस फेब से चालू हुआ है तो वो सारे लेक्चर मिलेंगे, एब्सोल्युटली करेक्ट, आपको मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे, वो सारे लेक्चर्स आपको मिलेंगे, ठीक है, वो सारे लेक्चर्स आपको मिलेंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है बच्चों, international women's day 2023, international women's day 2023। अच्छा ये क्यों मनाया जाता होगा यार, ये इसलिए मनाया जाता है, बड़ा सिंपल पॉइंट है, अवेयरनेस फैलाने के लिए, अवेयरनेस लाने के लिए कि जी आपको जो है महिलाओं, जो आम जनता है उनके अंदर अवेयरनेस लानी है कि महिलाओं को इक्वालिटी, इक्वालिटी का जो अधिकार है वो सब मिलना चाहिए, सारी अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए, ये सारी वो सारी सारी चीज़ें जो है इसके अंदर अवेयरनेस फैलाई जाती है, ठीक है। तो याद रखिएगा 8 मार्च को इसको मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 8 मार्च को इसको मनाया जाता है और इसमें बात की जाती है किसकी, जेंडर इक्वालिटी की, ठीक है। इसमें बात की जाती है जेंडर इक्वालिटी की, violence and abuse against women जो है इसको कम करने की बात की जाती है। अच्छा एक और चीज मैं आपको बताता हूं, जो भी बच्चे एसे वैसे की तैयारी करते हैं, है ना, एसे की तैयारी कर रहे हैं, आर्ग्यूमेंट रिपोर्ट की तैयारी कर रहे हैं, मैंने आपके लिए दो पार्ट्स में एक टॉपिक कवर किया था। कौन सा टॉपिक था? Violence against women, violence against, against women. तो आप उस टॉपिक को जो है वो दो वीडियोस को देख सकते हो, क्योंकि उससे आपका जितना भी महिलाओं के अगेंस्ट जो भी अत्याचार होते हैं, तरीके कौन-कौन से तरीकों के द्वारा अत्याचार किए जाते हैं, वो सारी चीजें आप क्लियर हो जाएंगे और अपना जो कंटेंट है वो बहुत बढ़िया तरीके से लिख पाएंगे। ठीक है, ओके। नाउ नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट क्या चीज है कि पहला इंटरनेशनल वुमेन्स डे कब ऑर्गेनाइज किया गया था? तो first international women's day organise किया गया था सबसे पहले 1911 में। कब किया गया था बच्चों? 1911 में किया गया था, 1911 में किया गया था। और तब से लेके आज तक जो है इसको बहुत बढ़िया तरीके से जो है सेलिब्रेट किया जाता है बहुत ही, अ, सारी कंट्रीज के अंदर। ठीक है, आगे चलते हैं। इस बार की जो थीम है इंटरनेशनल वुमेन्स डे की जो थीम है बच्चों वो क्या है? डिजिट ऑल। क्या है? Digit all. डिजिट ऑल का मतलब क्या है? Digit all, digit all innovation and technology for all. ठीक है, इनोवेशन एंड टेक्नोलॉजी फॉर, ठीक है, डिजिट ऑल, ये आपने याद रखना है, डिजिट ऑल। तो innovation and technology for, right, ये आपने याद रखना है आज इस, अ, इस, अ, इंटरनेशनल वुमेन्स डे की थीम। अब देखिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं हमारे जो यूनियन मिनिस्टर है जिनका नाम क्या है बच्चों, अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव जो है और इनके साथ कुछ और दो चार मिनिस्टर मिलके इन्होंने एक जो है यूनिक सा एक कवर निकाला है। वो कवर क्या है? इस तरीके का कवर है, कुछ इस तरीके का कवर है, किताब का कवर होता है ना वैसे ही कवर है जो इन्होंने निकाला है। कैसे? डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के द्वारा। ठीक है, आपका जो पोस्टल डिपार्टमेंट है ना उनके द्वारा जो है इन्होंने एक कवर निकाला है। उस कवर का ना, उसमें उस कवर में आपको क्या देखने को मिलेगा? उस कवर के अंदर go green and go organic का नारा जो है वो सिक्किम के लिए देखने को मिलेगा, सिक्किम के लिए देखने को मिलेगा। अच्छा, ये याद रखिएगा जो आपके अश्विनी वैष्णव है, अश्विनी वैष्णव जो है वो ऑनरेबल मिनिस्टर है railway communication and electronics IT के, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, आप इसको याद रखिएगा। ठीक है, अब go green and go organic cover के बारे में थोड़ा सा याद रख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें। देखिए जो गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक में मैंने लिखा क्या है, अ, थोड़ा हरे में यूज किया हुआ है ताकि आपको फीलिंग भी आए, राइट। चलिए, हाँ, तो इसमें क्या है, देखिए go green go organic Sikkim के लिए क्यों किया गया है, क्योंकि बच्चों जो मैंने अभी आपको बताया था कि सिक्किम जो है बड़े कमाल का स्टेट है, छोटा सा स्टेट है, छोटा सा, छोटा सा स्टेट है सिक्किम, लेकिन सिक्किम जो है स्टेट, ठीक है, ये बना है व-, अ, first state of the world. क्या बना है? पहला state of the world to get recognised as a organic state by the world book of records. World book of records के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया है कि आपका जो सिक्किम स्टेट है, हमारा जो सिक्किम स्टेट है वो विश्व का पहला राज्य है, विश्व का पहला स्टेट है जिसको ऑर्गेनिक स्टेट कहा जा सकता है, ऑर्गेनिक स्टेट कहा जा सकता है, है कि नहीं, जिसको ऑर्गेनिक स्टेट कहा जा सकता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होती है? जैविक जो फार्मिंग होती है, जैविक कृषि होती है। इसमें क्या है, इसमें जो भी चीजें आप प्रोड्यूस करते हैं, आप उगाते हैं अपने खे, खेतों से, वो बहुत ऑर्गेनिकली उगाते हैं। वहां पे पेस्टिसाइड यूज नहीं होते, वहां पे कोई कोई ऐसी चीज जिसे इंजेक्शन लगा लगा के लगा लगा के चीजें बनाई जा रही है, वैसा कुछ नहीं है। यहां पे सब नेचुरल तरीके से होगा, है ना। तो सिक्किम जो है वो विश्व का पहला राज्य है जिसको बोला जा सकता है organic organic state of the world. Very good Akanksha, very good. 100% natural farming यहां पे होती है, इसीलिए गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक का कवर जो है सिक्किम के लिए बनाया गया था। चलिए क्लियर हो चुका है। अब देखिए सिक्किम और United Nation Food and Agriculture. अच्छा मुझे आप सब लोग बताएंगे क्योंकि आ, आ, ये मैं आपसे एक्सपेक्ट करता हूं, ये पढ़ाया हुआ भी है। ये जो फाओ है, फाओ मतलब फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? इसका हेडक्वार्टर कहां पे? पहला सवाल आप मुझे ये बताएंगे, ठीक है। सिक्किम और United Nation Food and Agriculture Organisation की काफी पुराने टाइम से दोस्ती है, ठीक है। स्टेट को, स्टेट कौन सा? सिक्किम स्टेट को अभी हाल फिलहाल के अंदर एक फ्यूचर पॉलिसी गोल्ड अवार्ड भी मिला है। फ्यूचर पॉलिसी गोल्ड अवार्ड भी मिला है बच्चों, कहां से मिला है? United Nation Food and Agricultural Organisation से मिला है। और सिक्किम जो है, जो कि पहला 100% ऑर्गेनिक स्टेट है वर्ल्ड के अंदर, ये मैंने आपको बता दिया है। आप समझे सबके सब, ठीक है। Is it clear to everyone? ठीक है, हाँ जी, क्लियर टू एवरीवन। चलिए बहुत शानदार, वेरी गुड वेरी गुड। तो यहां पे देखिएगा सिक्किम और UN Food and Agriculture Organisation, तो सिक्किम को फ्यूचर पॉलिसी गोल्ड अवार्ड मिला है, फ्यूचर पॉलिसी गोल्ड अवार्ड मिला है। ये ऐसे रट्टा तो मारना नहीं है, समझ आ रहा है यार। सिक्किम ने आज ही देखिए कितने आगे की सोच ली कि ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे, पूरा ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे, ठीक है, ओके राइट ओके। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या है, सिक्किम के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या है। देखिए सिक्किम जो है एक्चुअली ये एक ऐसा स्टेट है हमारे देश का जो तीन कंट्रीज के साथ लगता है, जैसे कि भूटान हो गया, तिब्बत हो गया, नेपाल हो गया। समझ आ गया, भूटान, तिब्बत एंड नेपाल। इसको फाउंड किया था 16 मई 1975 के अंदर, ठीक है। इसकी इतना लैंड एरिया है जो कि नहीं है इतना इंपॉर्टेंट, लेकिन इसकी जो कैपिटल है वो गैंगटॉक है और इसका जो ऑफिशियल ट्री है वो रोडोडेंड्रॉन निवियम है, ठीक है, रोडोडेंड्रॉन निवियम है, ठीक है। तो आप इसको थोड़ा सा याद रख सकते हैं ताकि आपको याद रहे कि हाँ हाँ ये सारी चीजें थी, ठीक है। तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे? इटली के अंदर। कहाँ पे? इटली के अंदर है, ठीक है, इटली के अंदर है। चलिए दूसरा सवाल आपका क्या था, Sikkim and food UN Food and Agriculture is what. देखिए अभिषेक, इसमें क्या है कि UN food and agriculture organisation ने सिक्किम को दिया है एक अवार्ड जो कि है future policy award, that's it, इसके अलावा कुछ नहीं, ठीक है, ठीक है, इतना क्लियर है, राइट। सिक्किम की लैंग्वेज कौन सी है? देखिए सिक्किम जो है एक पहाड़ी क्षेत्र है, वहां पे अलग-अलग ट्राइब्स रहती हैं, तो उन अलग-अलग ट्राइब्स की अलग-अलग लैंग्वेजेस है। लेप्चा ट्राइब रहती है, उसके बाद, अ, अ, मोरांग ट्राइब रहती है, तो अलग-अलग ट्राइब्स की अलग-अलग लैंग्वेजेस होती हैं, ठीक है। चलिए ये आपने याद कर लिया। चलिए अब नेक्स्ट इज आपके जो अनुराग सिंह ठाकुर हैं, उन्होंने युवा उत्सव, अ, इंडिया दो हज़ार सैंतालीस जो है पैन इंडिया लॉन्च कर दिया है। अब इसमें क्या खास चीज़ है? देखिए पहली बात तो ये है कि अनुराग सिंह आपके यूनियन मिनिस्टर हैं यूथ अफेयर के, ठीक है, युवाओं को प्रेरणा देने वाले जो हैं यूनियन मिनिस्टर हैं, तो यूथ अफेयर्स के ये मिनिस्टर हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ ये भी याद रखिए इन्होंने युवा उत्सव डैशबोर्ड जो है वो लॉन्च किया है। अब युवा उत्सव डैशबोर्ड होता क्या है? देखिए युवा उत्सव, उत्सव डैशबोर्ड जो है उसमें क्या है, कोई भी यूथ जो है इनके उस पोर्टल के अंदर जाएगा जहां पे ये पूरा का पूरा सिस्टम ये चला रहे हैं, उस पोर्टल के अंदर जाएगा, वहां पे अपना लॉगिन करेगा तो उसका एक अपना डैशबोर्ड बन जाएगा जहां पे वो अपनी सारी चीजों को एक्सेस कर पाएगा जो सरकार प्रोवाइड करवा रही है, ठीक है। तो यहां पे क्या है, यहां पे नेशन वाइड जो है, नेशन वाइड का मतलब क्या है, पूरे, पूरे भारत के अंदर जो है इसको लॉन्च किया गया, युवा उत्सव को लॉन्च किया गया है। सारे डिस्ट्रिक्ट लगभग लगभग जितने स्टार्टिंग के डिस्ट्रिक्ट हैं उनको कवर कर लिया गया है और आगे जाके और ज्यादा एक्सपेंशन की जाएगी। नेक्स्ट इसमें क्या है, नेक्स्ट है देखिए यूनाइटेड नेशन ने, यूनाइटेड नेशन ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है। वो डिसीजन क्या है बच्चों, फटाफट देखते हैं। हाई सी ट्रिटी, ये सवाल मैं आपको गारंटी दे रहा हूं हंड्रेड परसेंट ये सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछा जाएगा। अब हाई सी ट्रिटी कौन सी ट्रिटी है, ठीक है। अब देखिए यूनाइटेड नेशन ये कहता है, यूनाइटेड नेशन ये कहता है कि जैसे मान लीजिए वो एरिया, जिस एरिया, वो, अ, स-, समुंदर, वो समुंदर, वो सी जिसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं है, कोई भी कंट्री उस समुंदर के ऊपर रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो वो समुंदर, वो वाला जो स्पॉट है वहां पे बहुत ज्यादा कूड़ा फैल रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम एक रिस्पॉन्सिबिलिटी तय कर रहे हैं। कैसे? इस ट्रीटी के द्वारा, इस ट्रीटी के द्वारा हम रिस्पॉन्सिबिलिटी तय, तय कर रहे हैं to protect the water ocean bodies, to protect the ocean bodies, ठीक है, जो नेशनल बाउंड्री से बाहर आती हैं। और ये जितनी भी ओशन बॉडीज हैं बच्चों, ये कोई कम ओशन बॉडीज नहीं है, ये लगभग टू थर्ड ओशन बॉडीज है। ये टू थर्ड ऑफ द विश्व में जितनी भी ओशन बॉडीज है, मतलब समुंदर है, उसका जो टू थर्ड है वो ऐसा जगह है, वो ऐसा समुंदर है जिस पे किसी भी कंट्री का कंट्रोल नहीं है, किसी भी कंट्री का कंट्रोल नहीं है, आप सबने याद रखना है, ठीक है, किसी भी कंट्री का कंट्रोल नहीं है, ठीक है। तो उन, उस वाली रीजन पे प्रोटेक्शन करना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हाई सी ट्रीटी है, इस ट्रीटी के तहत क्या किया जाएगा, इस ट्रीटी के तहत बहुत सारी चीजें नहीं की जाएगी। सबसे पहली चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सबने याद रखनी है, दैट इज कि नई बॉडी जो है उसको लाया जाएगा। नई बॉडी मतलब कोई ऐसी संस्था लाई जाएगी जिससे वो संस्था मेक श्योर करे कि ये एरिया जिस पे किसी का कंट्रोल नहीं है वो <clears throat> कोई भी जाके उधर गंदा गंदगी ना करे, है ना। तो ये जो नई बॉडी है, इस नई बॉडी को क्रिएट किया जाएगा, create the new body to manage the conservation of marine bodies life, to manage the conservation of marine life, ठीक है। तो आपने याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा this is very very important, तो आपने इसी को ही याद रखना है। नई बॉडी को बनाया जाएगा ताकि ये इस एरिया को कंट्रोल कर पाए, ठीक है। <clears throat> ये सेम चीज है। चलिए, एस एस दुबे साहब जो है, एस एस दुबे साहब ये नए कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स है। क्या है? नए कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स कौन है? एस एस दुबे साहब है। अट्ठाईसवें ऑफिसर है, अट्ठाईसवें ऑफिसर है। तो अब अगर मैंने बताया तो आप कहीं ऐसा ना हो सोचे कि यार आ, आ, सर तो नाम बिगाड़ रहे हैं, लेकिन लर्न करने के लिए किया जा सकता है इस तरीके से कि एस एस दुबे है ना, एस एस दुबे साहब जो है, दुबे, दुबे कहाँ पे? कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स में, है ना, कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स में, ठीक है, controller general of accounts 28 officer है। समझ आ गया? Very good. अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, this is very important news, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज। अच्छा, मैं आपसे एक और सवाल पूछता हूं, मैं आपसे एक और सवाल पूछता हूं, आप मुझे बताइएगा, वर्ल्ड बैंक का तो समझ आता है कि वर्ल्ड बैंक लोन देता है, वर्ल्ड बैंक लोन देता है फॉर सम डेवलपमेंटल पर्पसेस के लिए, है ना, विकास करने के लिए जो है, आप अगर विकास करना चाहते हैं अपने देश में तो डेवलपमेंट पर्पस के लिए जो है आपको लोन कहाँ से मिलेगा? आपको लोन मिलेगा वर्ल्ड बैंक से। बट मुझे आप बताइएगा कि आईएमएफ से अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो आपको लोन कहाँ से मिलेगा? जल्दी शाबाश, क्विक बताइएगा, ठीक है, जल्दी बताइएगा कि अगर आप आईएमएफ से लोन लेना चाहते हैं तो आपका क्या कारण हो सकता है।
सर ऐसे कौन से सी हैं जो अर्थ पे, जो किसी भी देश के सीमा पे, यार ऐसे सी ऐसा नहीं बोलेंगे, जैसे इंडियन ओशन है, इंडियन ओशन जो है इंडिया का भी पार्ट है, ठीक है, इंडिया के ऊपर इंडिया का भी कंट्रोल है इंडियन ओशन पे, पर पूरे इंडियन ओशन पे नहीं है। बे ऑफ बंगाल जो है, अरेबियन सी है, ठीक है, तो ये भी ऐसे सागर हैं जहां पे इंडिया का कंट्रोल है, बट कुछ लिमिट तक, उसके बाद पूरा का पूरा खाली है, मतलब वो उसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं है, ठीक है, तो इस तरीके से, राइट। तो जल्दी बताइएगा फटाफट फटाफट, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, this you have to remember it very well कि आईएमएफ को, जब आपको आईएमएफ से लोन चाहिए तो कंट्री के पास जो है वो क्या होना चाहिए, balance of payment crisis, balance of payment crisis, ठीक है। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस का मतलब क्या है, इसका फुल फॉर्म है बैलेंस, ठीक है, balance of payment, balance of payment crisis, balance of payment crisis, ठीक है, बीओपी क्राइसिस है। अब बात करते हैं वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक ने दे दिया भाई लोन, दे, देने वाला है लोन इंडिया को, किसके लिए, public infra, health care infrastructure के लिए। हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब मान लीजिए प्रॉपर वो होने चाहिए, हेल्थ केयर मतलब आपके हॉस्पिटल, सरकारी हॉस्पिटल हो, ठीक है, आ, वो जो क्लिनिक होते हैं छोटे मोटे गली नुक्कड़ में, वो अच्छे होने चाहिए। इसके अलावा डॉक्टर्स भी अच्छे क्वालिटी के हो, नर्सेज भी अच्छी क्वालिटी को, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छी क्वालिटी का हो, तो पब्लिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने के लिए वन बिलियन की मदद कर रहा है वर्ल्ड बैंक इंडिया को, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, ठीक है। अब ये वन बिलियन डॉलर की जो मदद है, ये वन बिलियन डॉलर की जो मदद है, ये किस आ, को सपोर्ट करने के लिए किया जा रहा है? ये इंडिया का एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है। फ्लैगशिप का प्रोग्राम का मतलब क्या होता है, एक ऐसी चीज जो पूरे साल पांच साल चलती है, जब तक सरकार रहती है तब तक वो चलता ही रहता है प्रोग्राम, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम होता है, दैट इज प्रधानमंत्री Ayush Bharat health mission, infrastructure mission, Ayush Bharat health infrastructure mission जो 2021 में लॉन्च किया गया था, इसको मदद करने के लिए वन बिलियन डॉलर की मदद दी जा रही है। आप समझे सब, सबके सब, यू अंडरस्टूड दिस पॉइंट, बस आपने इतना याद रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या है, वर्ल्ड बैंक ग्रुप की बात करें। देखिए वर्ल्ड बैंक जो है, आप ऐसे वर्ल्ड बैंक कुछ नहीं है, आप नहीं समझे। देखिए वर्ल्ड बैंक ऐसा देखा जाए तो वर्ल्ड बैंक एग्जिस्ट नहीं करता। वर्ल्ड बैंक के अंदर कुछ ग्रुप्स आते हैं, ग्रुप, कुछ बॉडीज आती हैं, समझ आ गया। तो वर्ल्ड बैंक के अंदर कुछ बॉडीज आती हैं, वो बॉडीज कौन सी है, उनको हम लोग फिर वर्ल्ड बैंक ग्रुप कह देते हैं, ठीक है। जैसे आपके पास आ गई आईबीआरडी, क्या है? आईबीआरडी। आपका वैसे ही बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल बन जाएगा कि कौन-कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर आते हैं और कौन से हैं जो नहीं आते हैं। समझ आया आपको? तो ये आप बोल सकते हैं कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर कौन-कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे आईबीआरडी। क्या है आईबीआरडी का मतलब क्या है? International bank for reconstruction and development. ठीक है, अब आपको इतना वो नहीं सोचना कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा। आजकल ऐसा बहुत ही लो लेवल का सवाल नहीं पूछा जाएगा, चाहे कोई भी एग्जाम की तैयारी करे। ठीक है, सवाल ये होगा कि कौन सा इंस्टीट्यूशन इसके अंदर आता है। दूसरा आपके पास आता है आईडीए, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। तीसरा आता है आईएफसी, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन। चौथा आता है MIGA, that is multilateral investment guarantee agency. And पांचवा जो है आपके पास आता है आईसीएसआईडी। आईसीएसआईडी का मतलब क्या है? International centre for settlement of investment dispute. ठीक है, तो ये पांच जो हैं आपके बॉडीज हैं जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर आती हैं। अब वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है, इस ग्रुप का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पे है बच्चों? वॉशिंगटन डीसी के अंदर। वॉशिंगटन डीसी कहां पे है? यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर है। वॉशिंगटन डीसी कहां पे बच्चों? यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर है। एक और चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखने की है, दैट is कि ये जो वर्ल्ड बैंक बना, ये वर्ल्ड बैंक कब बना? ये बना 1944 में बना। 1944 में जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो गई, तब सोचा कि एक ऐसा संस्थान बनाते हैं जहां पे हर कंट्री रिप्रेजेंट हो पाए और हर कंट्री अपनी अपनी बातें रख पाए, ताकि अगली टाइम जो है विश्व, जो, जो आपको पता है विश्व युद्ध ना हो पाए, है ना। तो इसीलिए वर्ल्ड बैंक को बनाया गया, आईएमएफ को बनाया गया, यूनाइटेड नेशन को बनाया गया। तो ये सारी बॉडीज उसी टाइम पे बनने की कगार पे थी। तो आप याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा ये फाउंड हुआ था 1944 को। कब हुआ था? 1944 को। और ये कहां पे हुआ था फाउंड? फाउंड मतलब इसकी स्थापना कहां हुई थी? यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर एक जगह है न्यू हैम्पशायर। यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर एक जगह है बच्चों न्यू हैम्पशायर, वहां पे ये समझौता हुआ था, ब्रेटन वुड समझौता। ब्रेटन वुड न्यू हैम्पशायर का ही एक जगह है, वहां पे ये आ, दोनों संस्थाएं बनी थी। दोनों संस्थाएं बनी थी, एक संस्था बनी थी वर्ल्ड बैंक ग्रुप और दूसरी बनी थी आईएमएफ। दूसरी क्या बनी थी बच्चों? आईएमएफ। ये आपने याद रखना है। और प्रेजेंट जो आपके वर्ल्ड बैंक ग्रुप के प्रेसिडेंट है वो डेविड मालपास है। डेविड मालपास आपने याद रखना है, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें हैं जो आपको मैंने बता दी हैं, लेकिन परेशान नहीं होना, ये याद रखना वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर कौन-कौन सी बॉडीज आती है, number one point. Number two point is headquarter का है, number two point is, number three point is कब ये स्थापना हुआ था, 1944 में होता, सबको याद है। लेकिन न्यू हैम्पशायर का एक जगह है जिसका नाम है ब्रेटन वुड, वहां पे ये समझौता हुआ था कि आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को लाया जाए। और चौथा है प्रेसिडेंट कौन है, तो डेविड मालपास इसके प्रेसिडेंट है। समझ आ गया? तो हमने कंसाइज करके इसको पढ़ लिया है। चलिए अब आगे चलते हैं बच्चों, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। All India, all India women's folk art conference क्या है? All India women's folk art conference जो है ये ऑर्गेनाइज की गई 8 मार्च को। कब ऑर्गेनाइज की गई? 8 मार्च को ऑर्गेनाइज की गई, इंटरनेशनल वुमेन्स डे वाले दिन ऑर्गेनाइज की गई। और ये ऑर्गेनाइज की गई मुंबई के अंदर। कहां पे की गई ऑर्गेनाइज? मुंबई के अंदर। तो आप सब याद रखेंगे मुंबई के अंदर की गई है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं द्रौपदी मुर्मू जो हमारे देश की प्रेसिडेंट है, उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किया है जो कि है सेवेंथ इंटरनेशनल धर्मा दमा कॉन्फ्रेंस, धम्मा कॉन्फ्रेंस 2023, है ना। तो इन्होंने सातवां इंटरनेशनल धर्मा धम्मा कॉन्फ्रेंस 2023 को ऑर्ग-, मतलब इसको इनॉग्रेट किया है, इसकी शुरुआत की है, ठीक है, इसकी शुरुआत की है। समझ आ गया, इसकी शुरुआत की है। अब ये शुरुआत कहां पे हुई है? ये शुरुआत हुई है आपकी कहां पे बच्चों? इसकी शुरुआत हुई है भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है, भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर इसकी शुरुआत हुई है, राइट। अब देखो, आपको मैं इसके अंदर बहुत सारी कहानी बता सकता हूं कि ये हुआ हुआ होगा, ये सब हुआ होगा, ये सारी फलाना धमकाना चीजें, लेकिन जब सवाल ही ये पूछा जाएगा कि सेवेंथ इंटरनेशनल धर्मा धम्मा कॉन्फ्रेंस 2023 को इनॉग्रेट किसने किया, ये सवाल पूछा जाएगा, यस और नो? यस, ठीक है। दूसरा सवाल पूछा जाएगा कि ये जो कॉन्फ्रेंस है इसको कहां पे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ये दूसरा सवाल पूछा जाएगा। तो हमने और क्यों इसके बारे में ज्ञान प्राप्त करना है, है कि नहीं? तो ये कहां पे ऑर्गेनाइज हो रहा है? भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है, याद रखिएगा इसको भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर, अ, इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है। अच्छा, ये याद रख लीजिएगा कि थीम क्या है सेवेंथ इंटरनेशनल धर्मा दमा धमा कॉन्फ्रेंस की। मैं थीम भी इसीलिए, अ, आपको याद करवा रहा हूं, पता है इसके पीछे लॉजिक क्या है? इसके पीछे बहुत सिंपल लॉजिक है यार। सिंपल लॉजिक ये है बच्चों, क्योंकि इसको इनॉग्रेट किया हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने, तो हम लोग पढ़ रहे हैं कि भाई ये इंपॉर्टेंट बन जाती है, लेकिन थीम तक इंपॉर्टेंट है। इसकी जो थीम है that is बच्चों eastern humanism for the new era. क्या है? Eastern humanism for the new era, याद रखेंगे। चलिए शानदार, आगे चलते हैं। देखिए इंडो फ्रांस की ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज मैंने पहले भी कवर किया था, अब ये शुरू हो चुकी है। तो ये कहां पे शुरू हुई है? ये पेगोडे मिलिट्री स्टेशन जो है, पेगोडे, पेगोडे मिलिट्री स्टेशन में ये जो इंडो फ्रांस एक्सरसाइज है जिसका नाम है फ्री फ्रिंजेक्स। क्या नाम है बच्चों? फ्रिंजेक्स। फ्रिंजेस जो है वो शुरू हो चुकी है 2023 की फ्रिंज है पिगोड़े मिलिट्री स्टेशन तिरुवनंतपुरम केरला के अंदर, ठीक है, तिरुवनंतपुरम केरला के अंदर ये joint Indo France military exercise है, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। चलिए अब आगे चलते हैं। कैपिटल ऑफ फ्रांस क्या है? पेरिस है। प्रेसिडेंट क्या है? इमानुएल मैक्रॉन है। हमारे देश के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है जनरल मनोज पांडे हैं, और CDS कौन से हैं? लेफ्टिनेंट लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान, ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। आगे चलते हैं। रिलायंस जियो जो है, रिलायंस जियो, ठीक है, जो रिलायंस जियो है उसने एक कमाल का काम किया है। वो क्या है कमाल का काम? कि वो दो पैदान और ऊपर चला गया है, दो पैदान और ऊपर चला गया है। पहले दो पैदान नीचे था, अब दो पैदान ऊपर चला गया है, ठीक है। As far as the top ten, top ten strongest telecom brands in the world, ठीक है, telecom brand in the world की कैटेगरी के अंदर जो आपका रिलायंस जियो है वो दो पैदान और ऊपर चला गया है। भैया बिल्कुल जाना था। अब रिलायंस जियो एक ऐसा टेलीकॉम ब्रांड था इंडिया का जिसने हमें बहुत ही ज़्यादा तरक्की में पहुंचा दिया। आप माने ना माने, मेरे को तो बहुत फील होता है, लगता है। 2016 की बात है ना, नवंबर 2016 की बात है जितना मुझे याद है, जब इन्होंने फ्री सिम बांटना शुरू किया था, फ्री सिम फ्री डेटा पता नहीं क्या क्या था। उस टाइम तो मेरे पास फोर जी फ़ोन भी नहीं था, है ना, कि फोर जी चला ले, तो उस टाइम पे फोर जी इन्होंने देना शुरू कर दिया था, है ना। और उस फोर जी टेक्नोलॉजी की वजह से यूट्यूब के कितने सारे क्रिएटर जो थे उनको क्या क्या मिल गया वो आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ, है कि नहीं। अक्टूबर की बात होगी, है ना, तो वो रिलायंस जियो ने काम करके दिखाया था। तो बच्चों ये है लीडर बोर्ड, ये है strongest telecom brand globally, globally की बात कर रहा हूँ, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पे जो स्ट्रॉन्गेस्ट टेलीकॉम ब्रांड है वो कौन से है। तो सबसे पहले स्विसकॉम आता है, स्विट्जरलैंड की कंपनी है स्विसकॉम। रिलायंस जियो दूसरे पैदान पे आता है, देखिए कितनी कमाल की चीज है, रिलायंस जियो दूसरे। फिर एटिसैलेट आता है, एमटीसी आता है, टेलीसेल, सिंगटेल एंड वोडा वोडाकॉम आता है, ठीक है। तो ये आपने दो और तीन याद रख लीजिएगा, दैट्स इट, इससे ज्यादा और याद नहीं रखना है, ठीक है। और अगर टॉप इंडियन फर्म्स की बात करें तो ये इंडियन फर्म्स ग्लोबल रैंक में ये यहाँ पे है और ये इस तरफ है, तो आपने ये वाली फर्म्स का याद रख लेना है, इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट हम लोग कहते हैं, बात कर रहे हैं, देखिए आरबीआई है, आरबीआई ने लॉन्च किया है, आरबीआई ने लॉन्च किया है एक मिशन, आरबीआई ने लॉन्च किया है एक मिशन कि हर सिटीजन को, हर सिटीजन को डिजिटल पेमेंट करने की आदत डालनी है। अब मैं यहाँ पे गुड़गांव में रहता हूँ, यहाँ पे हर कोई डिजिटल पेमेंट इस्तेमाल करता, हर कोई, तो कभी मतलब कैश लेकर आने की ज़रूरत ही नहीं है, कभी पर्स कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, है ना। पर अगर मैं अपने गांव में चले जाऊं तो वहाँ पे भाई डिजिटल पेमेंट के नाम पे डी भी नहीं उनको पता, वो सिर्फ कैश लेंगे। कैश मतलब ऐसा नहीं कि सौ पचास रुपए की चीज़ है, वो दस हज़ार भी होगा तो दस हज़ार भी कैश ही लेंगे। आप समझे कि नहीं समझे? तो आरबीआई ने अब ये जो गैप है, ये गैप क्या किसी को डिजिटल पेमेंट आती है किसी को नहीं आती है, ये गैप है। इस गैप को पूरा करने के लिए क्या किया जाएगा, हर सिटीजन को, हर नागरिक को क्या किया जाएगा, कंट्री के यूजर ऑफ डिजिटल पेमेंट बनाया जाएगा। यूजर ऑफ डिजिटल पेमेंट मतलब वो स्कैन करे, स्कैन का इस्तेमाल करे, स्कैनर का इस्तेमाल करे, बढ़िया तरीके से पेमेंट करे। और ये किसने शुरू किया है, ये हर पेमेंट डिजिटल जो है ये किसने शुरू किया है, ये आरबीआई की कैंपेन है, ये आरबीआई की कैंपेन है जो आपने याद रखनी है, ठीक है। आरबीआई की कैंपेन है, that is it, nothing more than that, ठीक है। इससे ज्यादा आपने याद नहीं रखना। हाँ, थीम जो है, थीम आप अवेयरनेस कैंपेन का पढ़ सकते हैं, adopt digital payments and teach others also, adopt digital payments and teach others also, ठीक है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। अगर देखिए ये आ, ऐसा सवाल कुछ आएगा नहीं, लेकिन मैं पढ़ा इसलिए रहा हूं क्योंकि आप करंट अफेयर की जब नॉलेज लेते हैं तो सिर्फ ऐसे नहीं कि आ, आपको पता होना चाहिए, देश में थोड़ा बहुत आगे पीछे का ज्ञान आपको याद होना चाहिए, पता होना चाहिए, है ना। कल से आप, कल ग्रुप डिस्कशन होगी, कल आपका इंटरव्यू होगा, तो वहां पे वो आपसे पूछ सकते हैं, पूछ सकते हैं कि भाई भारत में डिजिटल पेमेंट के कितने यूजर्स हैं, है ना, कितने यूजर्स हैं भारत में डिजिटल पेमेंट के, ठीक है। तो देखिए एक सर्वे किया गया, अब ये पता लगाना कि कितने हैं कितने नहीं है ये बड़ा मुश्किल है। आरबीआई ने एक सर्वे किया कितने लोगों के बीच में, नब्बे हजार रिस्पोंडेंट्स के बीच में, नब्बे हजार लोगों ने रिस्पॉन्ड किया। उस नब्बे हजार लोगों में ऐसा रट्टा नहीं मारना इस चीज को, रट्टा नहीं मारना इस चीज को, बस सोचिएगा। नब्बे हजार लोगों का एक सर्वे किया आरबीआई ने, जिसमें से 42% लोगों ने क्या किया, 42% ने लोगों ने कहा कि जनाब हम लोग तो डिजिटल पेमेंट का इस्तेमाल करते हैं, हम डिजिटल पेमेंट का इस्तेमाल करते हैं। कितने लोगों ने कहा, 42% लोगों ने बोला, ठीक है। तो नब्बे हजार का 42%, 50%, 45,000, 45,000 से 40, 40 का हजार लोगों ने बोला कि हम लोग क्या है डिजिटल पेमेंट का इस्तेमाल करते हैं। और जो बाकी लोग थे 35%, उन्होंने बोला कि भाई हम लोग ने तो, हमें तो पता ही नहीं है डिजिटल पेमेंट होती क्या है, ठीक है, राइट। तो इसका मतलब क्या है, अभी भी देश के अंदर 50% लोग डिजिटल पेमेंट का इस्तेमाल करते हैं, 50% नहीं करते हैं, ठीक है। तो वो जो गैप है उस गैप को हमें फुल करना पड़ेगा, फुलफिल करना पड़ेगा। एंड बच्चों ये बड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज है, that is fin power. Fin power जो है ये इस तरीके का फिन पावर एक पॉलिसी लॉन्च की जा रही है, किसके द्वारा, BSE. BSE is Bombay stock exchange. क्या है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और यूएन वुमेन इंडिया के द्वारा फिन पावर जो है इसको लॉन्च किया जा रहा है वुमेन इंडिया के द्वारा, और fin power, fin power launch किया जा रहा है वुमेन इंडिया यूएन वुमेन इंडिया एंड आपका बीएससी के द्वारा, ठीक है। इसमें वही है कि वुमेन को एम्पावर किया जाएगा। एम्पावर का मतलब होता है सक्षम किया जाएगा, उनको काबिल बनाया जाएगा फाइनेंशियल लिटरेसी को लेके। अब अंग्रेजी जो है मैं बहुत बोल रहा हूं फाइनेंशियल लिटरेसी है ना, फाइनेंशियल लिटरेसी सिंपल भाषा में बोला जाए तो इसका मतलब है कि महिलाओं को सक्षम बनाया जाएगा, इन्वेस्टमेंट कैसे की जा सकती है, कैसे बढ़िया तरीके से वो अपने पैसे को अलग-अलग चीज़ों में लगा सकती हैं ताकि वहां से उनको जो है बेनिफिट मिले, ठीक है। पैसे को कैसे आ, आ, पैसे से पैसा कैसे कमाना है, ये भी फाइनेंशियल लिटरेसी का पार्ट है। तो ये उनको समझाया जाएगा, एम्पावर किया जाएगा, समझ आ गया, उनको एम्पावर किया जाएगा फाइनेंशियल सिक्योरिटी से रिलेटेड, ठीक है। तो ये अब आता है बच्चों हमारा रिवीजन का टाइम, ठीक है। तो रिवीजन का टाइम करें शुरू, करें शुरू बच्चों, फटाफट बताइएगा। Shall we start with the revision quickly quickly, shall we start with the revision? चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए इंडो अमेरिकन वुमेन जज बनी है कौन, जो बहुत तेज है, तेजल मेहता बन गई है इंडो अमेरिकन वुमेन जज, पहली वुमेन जज बनी है इंडो अमेरिकन। उसके बाद इंटरनेशनल वुमेन्स डे सब कुछ पढ़ लिया, थीम फैक्ट्स हिस्ट्री क्या है। यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जो है उन्होंने एक कवर, यूनिक कवर जो है लॉन्च किया है, गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक्स, किसके लिए, सिक्किम के लिए। युवा उत्सव किसने लॉन्च किया है आपके, अनुराग सिंह ठाकुर ने। यूनाइटेड नेशन ने क्या किया है, हाई सी ट्रिटी जो है वो साइन किया है, हाई सी ट्रिटी, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, वो समुंदर जो जिसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं है बट वो गंद गंद से जो है वेस्टेज से भरता जा रहा है, वहां पे हाई सी ट्रिटी लागू होगी, जहां पे एक ऑर्गेनाइजेशन बनेगी जो उस एरिया को देखेगी। आपके दुबे साहब जो है कहां पे डूबे, कहां पे डूबे, सीजीए में डूबे, ठीक है, इस तरीके से। वर्ल्ड बैंक ने कमिट किया है एक बिलियन डॉलर का लोन, किसके लिए, किसके लिए, जल्दी बताइएगा। उसके बाद all India women folk art art conference जो है ये कहां पे ऑर्गेनाइज हो रही है, मुंबई में। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने सेवेंथ इंटरनेशनल धर्मा धर्मा कॉन्फ्रेंस जो है वो ऑर्गेनाइज किया है, कहां पे ऑर्गेनाइज किया है बताइएगा, जल्दी जल्दी बताइएगा कहां पे ऑर्गेनाइज किया है। उसके बाद फ्रिंजेक्स 2023 की एक्सरसाइज है, इंडो फ्रेंच मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये बताइएगा जल्दी। रिलायंस जियो जो है उसने दो पायदान और ऊपर चढ़ गया, अब दूसरे पायदान पे है वर्ल्ड में सबसे भयंकर टेलीकॉम ब्रांड के नाम पे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट is her payment digital किसका है, किसका है, आरबीआई का, यस। उसके बाद फिन पावर जो है ये लॉन्च किया गया है ताकि जो महिला है उनको फाइनेंशियल लिटरेसी दी जा सके, राइट। चलिए तो आज का सेशन अब हम लोग खत्म करते हैं। आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा एंड uh, मैं इसी तरीके से चाहता हूं कि बढ़िया बढ़िया तरीके से हम लोग जो चीज़ें पढ़ रहे हैं रिवाइज भी कर लें, ठीक है। जल्दी जल्दी, हाँ बिल्कुल, मैं अब टेलीग्राम पे भी आपको बताता रहूँगा, टेंशन ना लीजिएगा, ठीक है। चलिए सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। थैंक यू एंड जय हिंद, थैंक यू एंड जय हिंद, थैंक यू.